सभी बागवान भाइयों का मेरे YouTube channel the apple orchardist में स्वागत है। तो जो मैं आज बात करूँगा वो है चिप बडिंग से रिलेटेड। तो हमने पिछले साल एक चिप बडिंग की थी मतलब और भी बहुत सारी चिप बडिंग की है, पर मैं आपको इसके रिज़ल्ट दिखाना चाहता हूँ कि चिप बडिंग भी एक बहुत ही अच्छा विकल्प है। इससे पहले मैंने टी बडिंग की एक वीडियो शेयर की थी, आप वो वीडियो भी देख सकते हो। आप चिप बडिंग देख सकते हो कि हमने सिर्फ ये पिछली साल ग्राफ्ट किया था और इसमें सिर्फ आई, हमने एक आई लगाई थी जो कि ग्रैनी स्मिथ चैलेंजर की थी। आप ये देख सकते हो कि इसमें कितनी ग्रोथ आ गई है। फर्स्ट ईयर ये आपकी ब्लाइंड आई रहती है और सेकंड ईयर जब इसमें आपकी जो ग्रोथ है वो आपकी टंग ग्राफ्टिंग की भी डेढ़ गुना ज़्यादा हो जाती है। आप इस वीडियो में देख पा रहे हो कि किस तरह से घाव पूरा रिकवर हो गया है, अच्छे से आप देख सकते हो। इसकी, इसके लिए मैंने इसमें टूथपिक का यूज़ किया है ताकि जो आपका ग्रोथ है इसकी वो लीडर को कंपटीशन ना दे पाए, तो इसीलिए मैंने इसे थोड़ा पहले ही बेंड कर दिया है। तो बागबान भाइयों, आप ये देख सकते हो कि ये भी बहुत ही अच्छा एक विकल्प है, जहां आपके पास बडवुड की बहुत ही ज़्यादा कमी है, वहां आप चिप्स लगाकर भी अपना कार्य कर सकते हो। और जो आपका चिप बडिंग का मेन पर्पस या फिर और है कि आपके पास बडवुड की कमी है तो आप इसे यूज़ कीजिए। और जो दूसरी बात है, इसे करने के लिए कोई स्पेसिफिक समय नहीं होता है। जब भी आपके खेत में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर हो, जब आपके खेत में बहुत ज़्यादा नमी हो, आप इसका उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हो। तो बागवान भाइयों, please subscribe my YouTube channel. आप सभी लोग वीडियो देख रहे हो पर चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको इससे भी अच्छी अच्छी वीडियोस और इसी चैनल पर मिलती रहेगी। तो आप ये देख सकते हो कि हमने इसके ऊपर ग्राफ्टिंग की है, ये अभी मैंने कुछ दिनों पहले ही की थी। तो आप ये देख सकते हो कि पूरा ट्री देख सकते हो आप, बहुत ही छोटा है अभी और इसमें ये दो से लेकर तीन साल का पेड़ है। और आप ये देख सकते हो कि जो इसमें चिप बडिंग है वो कितनी अच्छी दिख रही है। तो thanks for watching this video. Please बागवान भाइयों, subscribe my YouTube channel for more updates. आपको इसी तरह की वीडियो इस चैनल पर मिलती रहेंगी। Thanks for watching this video.